अगर आप के परिशान है तो इस स्थिति में शायद ये वीडियो आपके लिए काती इंपॉर्टेंट हो तकी है तो इस वीडियो के ध्यान से देखिए और कई सारे फॉर्मुला जिसमें मैं बताने वाला हूं आपको ठीक है जिसके आप जानते हैं पर भी आपने देखी लिय करके यहां पर नेम लिख देते हैं और नेम आप स्टूडेंट कर देते हैं बलकि नेम आप स्टूडेंट तो यहां पर स्टूडेंट की नेम आएंगे और यहां पर तमाम वो सब्जेक्ट आएंगे जिन सब्जेक्ट की बात करी जा रही है जिनमें स्टूडेंट्स जो है आपने देखा होगा थमडेल में क्या-क्या formular हैं, तो total होगा, टोटल के बाद फिर आपका minimum होगा, फिर maximum होगा, लेकिन इसके भी पहले होगा, average, और average के बाद होगा, आपका minimum, मैक्सिमम, फिर grade, फिर percentage, ये तमाम चीजीए आप देखने वाले हैं, single एक विडियो में, ठेक ह करेंगे तो अभी पहले बात करते हैं यहां पर यह रोल लंबर की बात कर ले तो यह वन हो गया यह एंटर करके नीचे आएंगे तो यह तो यहां पर एक स्टूडेंट का नाम लिखां यह हो गया ठीक है जूटरे स्टूडेंट का नाम मैंने लिखा यह हो गया तीसरे स्टूडेंट का नाम मैंने लिखा यह हो गया चौथे स्टूडेंट का नाम लिखा यह हो गया यह हो गया पच्छे स्टूडेंट का नाम एंटर किया यहां पे एक और स्टूडेंट का नाम आ ग यहां पर एक और नाम हो गया तो यहां पर मार्क्स लेकर आने है तो यहां तो इस फॉर्मूले का आप इस्तमाल कर सकते हैं और यहीं पर ट्विस्ट है जरा ध्यान दीजे का यहीं पर ट्विस्ट आने वाला है ठीक है तो अगर इस चीच को अगर आप नहीं समझेंगे तो य यहां पर आपको क्या करना है सबसे चोटा वला नंबर देना है तो जैसे एंटर करते हैं तो यहां पर आपको यह दिखा देता है जब कि आपको यह पाता है कि यह भी स्प्लेड़्शीट थ इसमें भी से भी होना ठीए करना है करता है यह सारे नंबर पार यह सारे नंबर आखे सिसल फिर तो इस Er कोफी क्रके यहां यह फिसेन पे इसे नमर बनादेना है यह नंबर बना दिया हम ने ने और यहां जिब करना और यहां ब्रेक्ट कर लाइं तर लां करता हूं आपको ब्रेंग करना है आपको जतना हैndra कर लिए यानि सारे सब्जेक्ट को सब्जेक्ट करके ब्रैकेट को क्रूज करिए आप देखिए इस तरीके से इसे सलेक्ट करके बंद करके एंटर कर दीजिए तो यह मिनिमम मार्क्स आ गए डबल क्लिक करिएगा इस सबका आ जाएगा फिर मैक्सिमम मार्क्स के लिए में एक्स करिए ब्रैकेट को ओपन कीजिए और यहां से ड्रैक करते हुए चले जाएए ताकि आप सारे सब्जेक्ट को सेलेक्ट करें और एंटर करें तो यहां पर आपका मैक्सिमम मार्क्स भी इस नहीं है आपको सभेटे सीजिये आपकोि लगान होगा तो यहां पर इसको सलिक कीजिए और्स ग्रें than equal to अभी हमने किया था 85 अब कर देते हैं 75 75 पे ए ग्रेट रहेगा ठीक है तो फिर वहाई वही चीज की कॉमा यहां पर acceptable नहीं है तो अब semi-colon लगा करके और तब डविटेट कमा लगा करके तब bracket को open और फिर close कर लिजेगा जो डविटेट कोड़ से फिर यहां पर semi-colon दे दीजेगा फिर यहां इप लगाईएगा फिर फिर वही average पहला वाला सेलेक करना है इस greater than equal to यह हो गया और अब किसके तो आप 65 कर देंगे और फिर यहां semi-colon ही देना है semi-colon दे करके डविटेट कॉमा के अंदर अब हो जाएगा यह बी ग्रेट ठीक है और बी ग्रेट देने के बाद फिर यहां पर कॉमा लगाईएगा यानि कॉमा के बजाए आपको लगाना है semi-colon और फिर यहां इप लगाईएगा ठीक है इप लगा करके और यह average को select करना ह is greater than equal to और इस बार हम 55 करेंगे फिर semi-colon लगाईएगा और ऐसे में कौन सा grade आएगा तो ऐसे में grade आएगा आपका c grade ठीक है और फिर यहां semi-colon दे करके इप का formula लगाईए और ब्रेकेट को open किजिए फिर वही average को select करके is greater than equal to इस बार 50 करिए semi-colon लगाईए डविटेट Obama के अंदर आपको लिखना है क्या D grade ठीक है तो यह D कर दिया और फिर एक बार और आपको लगाना है semi-colon और अन्यथा में failed failed हो गया तो यह इस तरीके से आपको करना है ठीक है देखिए इसमें कहीं भी कॉमा नहीं दिया गया है और जितने इप open हुए था उतने इप close करके और enter करना है तो यहाँ पर देखिए यह जो है 50% से less है जिनका भी उनका fail ही आएगा यहाँ पर result देख सकते है इस तरीके से यह आ गया है ठीक है अब बात कर लेते हैं थोड़ा सा percentage के उपर क्योंकि percentage भी देखना ज़रूरी है तो average of percentage में कोई खास difference तो होता नहीं है दोनों एक ही आता है लेकिन तरीका अलग-अलग है percentage अगर आपको calculate करना है तो आप इस तरीके से जाईए देखिए कितने subject हैं तो 5 subject हैं तो 5 subject के लिए सारे जो total में ही तो छिपा होगा हमारा percentage तो total को select है total का cell address आ गया h2 multiply by 100 करेंगे और upon 500 कर देंगे क्योंकि हर subject 100 marks का है तो 5 subject मिला आपके कितने marks हुए 500 marks हुए और अब enter करिए यहां पर same आया हुए result देख सकते हैं ठीक है अब इसमें count का कहां यूज है देखिए count कर सकते हैं एक और formula है count का तो यहां पर count लगा के मैं दिखा देता हूं कैसे count करेंगे देखिए is equal to count तो count किसको count करेगा केवल और केवल numbers क count करता है तो यह चीज़ ध्यान दिजीगा कि count कहीं भी text को count नहीं करेगा अब यह decimal number भी count कर सकता है या फिर बात करें integer number की इसको भी count कर सकता है लेकिन यह बिल्कुल count नहीं करेगा किसको जो text है उसको count नहीं करेगा तो यहाँ पर अगर मैं text को count करने की कोशिश करता हूं तो यह यहाँ पर 0 देगा answer तो देखिए यह 0 देगा लेकिन यही चीज़ count A लगा देते हैं तो count A दोनों को count करने में capable है यानि कि यह text को भी count कर सकता है और numbers को भी count कर सकता है तो यह अगर के से काम करता है तो अगर आपको टेक्ट और number दोनों को count करना हो तो count A का use आप कर सकते है चाहे चलिए आगे बढ़ते हैं और अब बात कर लेते हैं हम किसकी यहाँ पर बात कर लेते हैं count if की ठीक है तो यहाँ पर अब जैसे माल जी हमको पता करना है कि कि कितने subject में फिल हेंडल होता ही है इसमें इनेबल फिल हेंडल का मतलब यह का आप निकाल लीजिए नीचे ड्रैक कर दिए तो सब का आता चला जाता है तो यह count हो गया यह count यह formula हमने यहाँ पर function हमने apply कर लिया है देख सकते हैं अब क्या करना है तो अब यहाँ पर हमें कॉमा लगाना ह यहाँ पर लगाना है semicolon range select कर लिया semicolon लगा लिया अब डवेटिट कॉमा को open करिएगा और कहिएगा is less than अब देखिए less than कर रहा हूं less than 33 33 से जो less है वो numbers आप हमें दे दीजिए अब enter करिए तो तीन subject में ऐसा है कि यह 33 से less है तो एक बार चेक कर लेते हैं तीन subject में है या न है तो यहाँ पर थो्पर क्लर में रखूँ गा और यहाँ पर 33 से लिए तो यहां पर भी इसे सब कलर में रखूँका है तो यहाँ पर पास्ट वाला लगाना होगा तो आप इसका उल्टा कर देंगे तो पास्ट वाला केल्कुलेट हो करा जाएगा तो उम्मीद करता हूँ यह पूरी बात आपको समझ में आई होगी हर एक पॉर्मूला आपको क्लियर हुआ होगा अब बात करते हैं यहाँ पर वी लुक अप कैस उस चीज का डिटेल यहाँ पर यहां पर लगाने के बाद मैं लुक अप लेप अब यहाँ जिए हर पर देकिए ग्राश ओष और यह पूरा का पूरा table area आपको select करना होगा, अगर आप चाहते हैं accurate calculate करना, तो यह पूरा table area select हो गया, और अब क्या करना है, अब freeze करना है, freeze करना यानी freeze करने का मतलब क्या है, सब के पहले dollar लगा यह, मैंने आपको तीनों sell address से बहुत detail में समझाया हुआ है, आप चाहिए उसे देख सकते है, dollar लगाने का क्या मतलब होता है, dollar लगाने का मतलब होता है fixation से, यानी इसकी value fix हो जाती है, row और column की, ठीक है, तो यहाँ row के पहले भी dollar लगाया है, देख सकते हैं, अब फिर यहाँ semicolon लगाईए और semicolon लगा करके, अब आपको क्या करना है, यहाँ पर, आप चाहे तो match का formula लगा सकते हैं, ठीक है, वैसे तो आप चाहे तो column index number या row index number यूज कर सकते हैं, तो अगर column index number यूज करना है, तो यहाँ पर माली ये average का column index number क्या होगा, जरतो कि ये 1 है, ये 2 है, ये 3 है, 4, 5, 6, 7, 8, 9 होगा, तो यहाँ अगर मैं 9 करके semicolon लगाके 0 दे दे तो यहाँ पर जो row number लिखा जाएगा, उसी की बात करेगा, तो यहाँ पर फिलहाल तो यह नहीं आएगा, क्योंकि यहाँ पर इसे कोई value find होगी नहीं, लेकिन अभी मैं आपको दिखाता हूँ कि ये किस प्रकार से calculate करके हमें चीज़ों को दे देगा, जैसे माली यहाँ प तो विधा हो, आसानी हो, आसानी से आप देख सके, तो देखिए इसमें 47% यहाँ पर आया हुआ है, यह देख लिए इसे एक different color में कर देता हूँ, ठीक है, तो देखिए 47% यहाँ आया हुआ है कि नहीं, लेकिन जैसे यहाँ पर मैं change करता हूँ, यहाँ पर roll number 4 कर देता हू तो देखिए यहाँ पर 47, जो भी 50.4% यहाँ पर आ रहा है, लेकिन माल लिजे यहाँ पर roll number कुछ और दे देते हैं, तो यह automatic change हो जाएगा, जैसे माल लिजे 10, ठीक है, लेकिन समस्या, अब देखिए 43.4 आ गया, लेकिन समस्या, भी look up के साथ यह है, कि अगर roll number को हटा करक अगर आप name of student के base पे लेके आना चाहिए, तो यह काम नहीं करेगा, यह आपको error generate करके देगा, तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जैसे ही name of student करते हैं, और यह student के name के base पे आप search करना चाहते हैं, जैसे माल लिजे वर्तिका करते हैं, यह वर्तिका जो लिखा हुआ है, इ कि मैंने बताए, आपको सारे formula open office में clear हो गए होगे, ठीक है, तो अगर आपको यह video पसंद आया, तो इसे share कीजेगा, और साथी साथ channel को subscribe करने, करना न भूलेगा, thank you for watching this video.